अचर जी मुझे लगता है कि मोबाइल समस्या नहीं है समस्या हमारी हमारा विचार है समस्या हमारा अप्रोच है जो हम प्रयास करते हैं मुपाय तो हमारे सुकसादन के लिए था हमारी आवशक्ता के लिए था लेकिन हमने वसे आवशक्ता से अहिक अभीन में अस्थान दे दिया है यही भोजन जब आप अत्याधिक कर लेंगे, तो आपको निंद्रा आएगी, आपको तंद्रा आएगी, आपको आलच से आएगा, आपको प्रमाद आएगा, पांच चीजे आएगे, पांच दुर्गुण आ जाएगे, तो अधिक मात्रा में जवाब करते हैं, तो उपयोग म हमने रहने ही रहना, रहिए, एक घंटे रहिए, लेकिन सारा दिन तो मत रहिए, बिल्कुल, आपसे चर्चा करते वाचारी जी मुझे समय का बिल्कुल भान नहीं रहा, बहुत समय हो गया, और मुझे लगता है कि हमारे जो दर्शक है, जो पॉड़कास देख रहे हैं, उन गोबर्धन, पूजा, दो तारिक को ही करना चाहिए, सास्त्र सम्मत है, गोबर्धन, पूजा, इसमें कोई दो मत है नहीं, दो तारिक को गोबर्धन होगा, और तीन तारिक को भाजदूज मनाया जाएगा, दिके भाजदूज की भी बड़ी महिमा है, उसमें भी मंत्र की विधी बताई गई है कि भाई को कब करना चाहिए वह बहने जाएं भाई को स्वस्ति तिलक लगाएं ठीक है ना कुमकुम का आच्छत का तिलक लगाएं भाई की आरती उतारे उनके उपर पुष्प डालें यह वैदिक विधी है उसको करके और अपने भाई का मुह मिठा करा और यम दूतिया का यहां तक भी महत्में हैं कहीं लोग कहते हैं कि यम और यमुना दोनों बहने nya भाई बहन है पूजा की पूजा कि जाती है अवे हम जल की रक्षा करेंगे अब आज देखते है युका क्या हूल हो रहा है इसके जिम्मेदार हम आफ हैं यह हमारी जिम्मेदारी है कोई सरकार इसको पूरा नहीं कर सकते कितना कर लेगे इसलिए यमुना पूजन का आर्थ है यमुना में आप दूद से विशेख कर दीजिए दही से कर दीजिए घी से कर दीजिए सहद से कर दीजिए पंचा मिर्त बनाकर यमुना जी में विशेख करिए यमुना का जल भी सु हो जाएगा आने वाली उसके घर में समझ्चा जो यह हम भाई रहता जो लोग बहुत भैयानक भैयानक सपने देखते हो सपने देखना भी बंद हो जाएगा इस अच्छा